वेल्कम फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है फिल्मी टॉक्ट के 20 वे एपसोड में जहाँ पे हम आपको देते हैं साउथ और हिंदिड़ फिल्मों से जूड़ी कुछ लेटेस अपडेट्स अगर आप भी चाहते हैं कि आप रहें साउथ की हर छोटी बड़ी खबरों से अप बूलिएगा हम हर हफते सोमवार और गुरुवार को एक एपसोड लेके आते हैं जहाँ पे हम आपको हफते भर की सारी साउथ और हिंदिड़ फिल्मों की खबरों को देने की कोशिश करते हैं तो अगर आपको आपको अपसोड पसंद आता है तो इस वीडियो को एक लाइक फिल्म आइकन से तो दोस्तों अलु अरजुन की जितनी भी अपकमिंग फिल्में हैं उन में से सिर्फ एक आइकन ही ऐसी फिल्म थी जिसके टाइटल को अनाउंस किया गया था इस फिल्म को डिरेक्ट कर रहे है वीरु श्री राम और हाली में ऐसी अपडेट निकल के आ रह है तो अगर ऐसा होता है तो अलु अरजुन और राशी खन्ना पहली बार स्क्रीन पर एक साथ नजर आएंगे वैसे अभी है अलु अरजुन अपकमिंग फिल्म जो की त्रीविक्रम की एक अंटाइटल फिल्म है उसकी शूटिंग में बिजी है जो की 2020 में संक्रानती के मौ वाले हैं जिसके लिए फिल्म के जो प्रडूसर्स है वो उस फिल्म में महेश बाबू को लेना चाते थे पर प्रशांत निल ने ऐसा करने से मना कर दिया क्योंकि प्रशांत दिल का ये कहना है कि वो एक बहुती बड़ी मास फिल्म बना रहे है जिसके लिए उन्हें एक मास एक्टर चाहिए और महेश वावु एक क्लास एक्टर है और इस वज़े से प्रशांत निल इस फिल्म में जूनियर NTR को लेना चाते हैं और हाली में ऐसी खबरे निकल के आ रही है कि उन्होंने कुछ दिनों पहले ही NTR को स्क्रिप्ट भी सुनाई और NTR को स्क्रिप्ट आगे बरते हैं आज के तीसरी अपडेट की तरफ जो की निकल के आ रही है समानता की लेटेस रिलिस फिल्म ओ बेबी से तो दोस्ता आपको बता दे कि ओ बेबी बॉक्स ऑफिस पर एक हिट साबित हो चुकी है फिल्म ने अपने पहले ही हफते 11 कडों के उपर का कारोबार क जल्दी ये फिल्म एक ब्लॉक्बस्टर का टैग भी ले लेगी फिल्म के ताबरतोर कलेक्शन को देखते हुए काफी सारे कनड़ा और बंगाली डिस्टिब्यूटर्स इस फिल्म को कनड़ा और बंगाली में डब करवाने की मान कर रहे हैं और दोस्तों इसी के साथ आपक में रीमेक बन चुका है और वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि वो इस फिल्म का हिंदी में भी रीमेक बना है वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दू कि ओ बेवी जिस प्रडुक्शन हाउस के अंडर में बनी थी यानि की शुरेस प्रडुक्शन वो राणा दगुबती के पिता के है और जैसी खबरे निकल के आ रही है उस हिसाब से शायद इस फिल्म के हिंदी रीमेक में शरद्दा कपूर या फिर अनुष का सर्मा नजर आ सकती है वैसे आपको क्या लगता है इन दोनों में से कौन सी एक्टरेस इस फिल्म में इस रोल में फिट बैठेगी हमे कमेंड वाक्स में जरूब दाईएगा बरते आज की अगली अपडेट की तरफ तो विजे दिवरकॉंडा और रश्मिका मंदेना आजकल अपनी अपकमिंग फिल्म डियर कॉमरेट का जोर सोर से प्रमोशन कर रहे हैं क्योंकि ये फिल्म सभी साउथ इनियन भाशाओं में हो रही है इसलिए विजे और रश्मिका सभी स्टेट्स में जाकर फिल्म का प्रमोशन कर रहे हैं और जो प्रमोशन सबसे ज़्यादा चर्चे में आया वो था फिल्म के कनड़ा वर्जन का जिसके ट्रेलर को रॉकिंग स्टार यस्ट ने लांच किया और इस शोर के दौरा विजे और यश एक दूसरे की फिल्म के डायलोग को बोलते हुए नजर आये जहां पर यश ने अरजुन रेडी के कुछ डायलोग को बोला वहीं विजे ने भी यश की फिल्म का डायलोग बोला था पर वो कौनसी फिल्म का था यह मुझे नहीं पता है वैसे हमने वो वीड जब यह film box office पर release होती है तब यह film box office पर क्या कमाल करती है आगे बरते हैं आज की आखरी update की तरव जो की निकल के आ रही है natural star Nani की upcoming film gang leader से तो film 30 अगस्ट को release होने वाली थी पर film से जुड़ा कोई भी बड़ा update निकल के नहीं आ रहा था और फिर कुछ दिनों पहले ही Nani ने twitter online पर video डाला जहां पर उन्हीं ने बताया कि वह नहीं चाहते थे कि वह फिल्म क किसी posttar को launch कर दे और उसके 10 दिन या 15 दिन बाद जाके वह महीने बाद जाकर film के trave कुन करें वह ऐसा नहीं चाहते थे वो चाहते हैं कि एक बड़ फिल्म से चीजर बाहर आने लगे तो वह जा जब तक आप ये वीडियो देख रहे हो तब तक फिल्म का फर्स्ट लूक आ चुका हो जिसके बारे में हम गुरुवार को बात करेंगे और ये बात कर लेते हैं कुछ हिंदीड़ फिल्मों के बारे में इस हबते एक और जो फिल्म यूटूब पे अपलोड हुई है वो है Fun and Frustration जो की आदिती मूविस के यूटूब चैनल पे अपलोड हो चुकी है वैसे ये कॉमेडी फिल्म आप सभी को कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में अपने रिव्यूस जरूर दीजेगा आगे बरते हैं आज की आखरी अपडेट की तरफ तो कुछ दिनों पहले गोल्ड मैन टेल फिल्म्स ने नानी की ब्लॉकबस्टर फिल्म जर्सी का मोशन पोस्टर अपने चैनल पे अपलोड किया था जिसके बाद सभी फैंस को ये लग रहा था कि ये फिल्म हमें जल्दी टीवी और यूटूब पे देखने को मिलने वाली है तो आपके डाउट्स को क्लियर करते हुए मैं आपको बता दूँ कि सच बात तो ये है कि इस फिल्म की जो डबिंग है वो अभी तक पूरी नहीं हुई है जियां दोस्तो फिल्म की डबिंग अभी 15-20 दिन पहले ही सुरू हुई है तो ऐसा बिल्कुल नहीं कि ये फिल्म आपको जल्दी देखने को मिलेगी ये फिल्म आने में अभी बहुँट टाइम है हो सकता है कि दो या तीन महीने भी लग सकते हैं पर शायद अगर गोल्मेंस की प्लैनिंग हो जल्दी रिलीस करने की तो फिर भी कम से कम दो महीने तो लगी जाएंगे इस फिल्म को आने के लिए दोस्तों यहीं दबता है अज के हमारे फिल्मेटों का यह एपिसोड उमीद करते हैं आपको अज का एपिसोड पसंद आये होगा वीडियो पसंद आतो इस वीडियो को लाइक उश्रे जरूर कीजेगा मिलते हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक केर